Hello all, my name is Krish Naik and welcome to my YouTube channel. So guys, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं the roadmap to learn generative AI in 2024। अब generative AI क्यों? क्योंकि बहुत सारे कंपनीज गाइस अब generative AI, LLM models, large image models use कर रहे हैं for solving the business use cases. तो कल अगर आप एज अ डेटा साइंटिस्ट और as a data analyst hire होके कोई कंपनी में जा रहे हैं तो वहां भी आप लोग स्पेसिफिक बिजनेस यूज केसेस को सॉल्व करने के लिए generative AI के LLM models और लार्ज इमेज मॉडल्स को डेफिनेटली यूज करिएगा। और ये मैं सिर्फ मैं ही नहीं बता रहा हूं या मैं कोई अजम्पशन नहीं ले रहा हूं, ये पैटर्न मुझे दिख रहा है। क्यों? जो मेरे स्टूडेंट्स हैं जो ऑलरेडी ट्रांजिशन कर चुके हैं वो लोग आज कल LLM प्रोजेक्ट्स में ही काम कर रहे हैं, राइट? मैं देखा हूं वो लोग ओपन सोर्स LLM प्रोजेक्ट्स में काम कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों में काम कर रहे हैं, एप्लीकेशंस बना रहे हैं, बिजनेस यूज केसेस सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में बात करेंगे पूरा का पूरा Roadmap. अगर आपका भी इंटरेस्ट है generative AI as a data scientist घुसने का, generative AI पढ़ने का, उनके उस स्पेसिफिक LLM एप्लीकेशंस में काम करने का, तो ये वीडियो आप सबके लिए है। Before I go ahead guys, मैं बहुत मेहनत करके बहुत ही अमेजिंग वीडियोस आप सबके लिए लाता हूं। अभी गोइंग फॉरवर्ड बहुत सारे एंड टू एंड प्रोजेक्ट्स भी मैं लाऊंगा, तो मेरा सजेशन ये रहेगा प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। टारगेट रखते हैं लाइक का 500, इतना ही मिनिमलिस्टिक टारगेट रख रहा हूं मैं, 500 कोशिश करते हैं इसको कंप्लीट करने के लिए। अब मैं जाता हूं मेरा स्क्रीन शेयर करने के लिए। यहां पर मैंने पूरा का पूरा Roadmap आप लोगों के लिए बना दिया है। अब ये Roadmap किसके लिए है, कौन लोग फॉलो कर सकता है। अगर आप एक फुल स्टैक वेब डेवलपर हैं और आपको सिर्फ डेवलपमेंट पर्पस के लिए यूज करना है generative AI, उसका भी क्या पाथ होगा, मैं वो सारा चीज कवर करूंगा। बट ये जो Roadmap है मैंने उन लोगों के लिए बनाया है जो स्टार्टिंग से स्टार्ट कर रहे हैं और मशीन लर्निंग का थोड़ा प्री रिक्विजिट नॉलेज है, राइट। मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स क्या होता है, सुपरवाइज्ड अनसुपरवाइज्ड, कोई मॉडल में आपने काम किया है, कोई एल्गोरिथम्स को समझ लिया है, राइट। तो ये Roadmap उन सब के लिए है। अगर आप एक फुल स्टैक वेब डेवलपर है और आपके मैनेजर ने बोला है भाई मेरा ये एप्लीकेशन बना दो LLM का और ये एक चैटबॉट बना दो भाई और यूज करो open AI का LLM models, राइट, तो उस केस में आप डायरेक्टली generative AI के कोडिंग से ही स्टार्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको यहीं से स्टार्ट करना है, क्योंकि बहुत, बहुत सारे developer, full stack web developers क्या होते हैं, वो लोग जावास्क्रिप्ट में काम करते हैं। अब जावास्क्रिप्ट सपोर्टेबल है, कंपैटिबल है विद open AI, तो आप उनका एपीआई कॉल करके बहुत सारे यूज केसेस सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, उसमें रुकावट नहीं है। बट मैं ये Roadmap स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए बना रहा हूं those who are really interested to get into the data science industry as a data scientist, right. और ये Roadmap काफी ज्यादा जरूरी है। प्री रिक्विजिट जैसे मैंने बताया, मशीन लर्निंग का नॉलेज आपको रहना चाहिए। और वैसे भी मैंने पूरा का पूरा मशीन लर्निंग Playlist मेरे इंग्लिश और हिंदी चैनल में बना चुका हूं, आप जाके आराम से पढ़ सकते हैं उसके बारे में।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये स्पेसिफिक Roadmap, ठीक है। प्लीज लाइक कर दीजिएगा पहली बात तो। चलिए चलते हैं। तो पहला प्री रिक्विजिट ये होता है कि आपको एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आना चाहिए, ठीक है। मैं ऑब्वियसली दो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का बात करूं अभी जो अमेजिंग है, मतलब उसका डिमांड हमेशा रहेगा, एक है जावास्क्रिप्ट, एक है पाइथन, ठीक है। क्योंकि मैं हर फील्ड में जाके देखूं, राइट, कोई भी लाइब्रेरीज, कोई भी LLM मॉडल्स, कुछ भी एआई के चेंजेस आ रहे हैं, पाइथन तो चाहिए ही चाहिए। प्लेटफॉर्म्स हो, डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस हो, हर जगह पाइथन का लाइब्रेरीज कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जगह यूज हो ही रहा है। सो डेफिनेटली मैं बोलूंगा पाइथन पढ़िए। अगर आप एक फुल स्टैक वेब डेवलपर है तो जावास्क्रिप्ट से भी आप कर सकते हैं, बट अगेन मैं बोल रहा हूं एज अ Data Scientist आप प्लीज पाइथन पे फोकस करिएगा। तो पाइथन के लिए एक महीना मैंने यहां पे दिया है, ये पूरा का पूरा Playlist वीडियोस यहां पे मैंने बना दिया है। Complete Python playlist in English, Hindi, आपको बस क्लिक करना है, वीडियो खुल जाएगा, आप देख पाएंगे। और सारे इंग्लिश में पढ़ना है इंग्लिश में पढ़िए, हिंदी में पढ़ना है हिंदी में पढ़िए। अब यहां पे मैंने दो और Playlist डाला है, फ्लास्क Playlist और फास्ट एपीआई ट्यूटोरियल। ये क्या है? ये वेब फ्रेमवर्क्स है, जैसे स्ट्रीमलिट एक वेब फ्रेमवर्क हो गया। मैंने ये लिंक इसलिए दिया है कि आपको एक आइडिया मिले, ठीक है। पाइथन के अलावा आपको थोड़े फ्रेमवर्क्स भी आना चाहिए सो that आप एक एप्लीकेशन बना पाए, ठीक है। तो पाइथन आपको करना ही करना है भाई। अगर आप एक Data Science जैसे टारगेट कर, Data Scientist जैसा टारगेट कर रहे हैं तो पाइथन इज मस्ट। अब आता है सेकंड वाले इसमें, जैसे मैंने बोला basics machine learning natural language processing, ठीक है। मशीन लर्निंग का कॉन्सेप्ट तो मैंने प्री रिक्विजिट बोला, थोड़े एल्गोरिथम समझिए, सुपरवाइज अनसुपरवाइज क्या, अनसुपरवाइज में थोड़े एल्गोरिथम समझिए, एंड टू एंड एक प्रोजेक्ट करिए। बट अगर generative AI के बारे में बात करूं और यहां पे मैं फोकस कर रहा हूं लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स में, लार्ज इमेज मॉडल्स नहीं, क्योंकि जो अमेजिंग चीजें आ रहे हैं, ज्यादा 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 इवॉल्वमेंट, ज्यादा ज्यादा मॉडल्स जो बन रहे हैं, ज्यादा यूज केसेस जो सॉल्व हो रहे हैं, वो होता है text रिलेटेड, राइट। इमेज के रिलेटेड मैं अलग Roadmap बनाऊंगा, राइट, वीडियोस के साथ। लार्ज इमेज मॉडल में अगर काम करना है तो यहां पे मैं फोकस कर रहा हूं लार्ज लैंग्वेज मॉडल में, ठीक है। ये डिस्टिंग्विश, ये, ये डिफरेंसेस को समझिए आप लोग, ठीक है। तो यहां पे हम लोग टारगेट कर रहे हैं लार्ज लैंग्वेज मॉडल, तो लार्ज लैंग्वेज मॉडल मतलब text, राइट, और उसके लिए हमको चाहिए NLP, ठीक है। अब NLP में फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहीं से स्टार्ट करना है, वाई NLP, ठीक है। और ये बहुत सारे टेक्निक मैंने लिखा हूं, one hot encoding, bag of words, TF-IDF, word to vec, average word to vec. ये क्या है? ये टेक्निक्स यूज करके हम लोग वर्ड्स को या कैरेक्टर्स को text के फॉर्म से न्यूमेरिकल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। अगर आपको आगे एम्बेडिंग टेक्निक्स और समझने हैं डीप लर्निंग में, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इसका आइडिया होना चाहिए, ठीक है। बट ये आप कहां से पढ़ेंगे, तो आपको घबराना नहीं है, यहां पे मैंने एक लिंक दे दिया है, आपको डे वन टू डे फाइव का एक लाइव सेशन मैंने बहुत ही दो दो घंटे, डेढ़ डेढ़ घंटे का सेशन लिया था, सारी चीज समझाने के लिए पूरे डिटेल के साथ, पूरे एग्जाम्पल के साथ। तो आपको इसको ही क्लिक करना है और जाके समझना है, ठीक है। पूरा का पूरा आप डिटेल में इसको समझिएगा, ठीक है। अब आते हैं सेकेंड थर्ड मेन टॉपिक में, बेसिक्स डीप लर्निंग कॉन्सेप्ट। ये तो हो गया मेरा एनएलपी, ये मशीन लर्निंग एनएलपी का पार्ट है, ठीक है। इसके बाद मैं थोड़े यूज केसेस भी ये वीडियोस में दिखा दिया हूं आप लोगों को, ठीक है। अब आप घुस सकते हैं डीप लर्निंग में। अब डीप लर्निंग में भी आपको क्या पहला प्री रिक्विजिट पढ़ना है, आप डायरेक्टली डीप लर्निंग में बड़ा बड़ा मॉडल के साथ नहीं काम कर सकते, पहला प्री रिक्विजिट समझिए। और ये जो Roadmap मैं फॉलो करवा रहा हूं आप लोगों को, ये इंटरव्यू में बहुत मदद होगा, इसके थ्रू ही आप इंटरव्यू क्रैक कर पाएंगे। डायरेक्टली आप एलएलएम मॉडल के बारे में बात करेंगे, नहीं होगा इंटरव्यू क्रैक। आपका बेसिक्स कितना स्ट्रांग है वो समझना बहुत ही जरूरी है। How strong is your basics, that is the most important thing. और वही चीज सब इंटरव्यू में देखा जाता है, ठीक है। तो ये वाला स्टेटमेंट आप मेरा सुन लीजिए, ये बेसिक्स आपको बहुत ही पक्का होना चाहिए, ठीक है। तो बेसिक्स डीप लर्निंग में आपको क्या-क्या सीखना है, आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क कैसा वर्क होता है, मल्टीलेयर न्यूरल नेटवर्क कैसा होता है, फॉरवर्ड प्रोपगेशन क्या होता है, बैकवर्ड प्रोपगेशन क्या होता है, एक्टिवेशन फंक्शंस कितने होते हैं, लॉस फंक्शन क्या होता है, ऑप्टिमाइजर क्या होता है, वैनिशिंग ग्रेडियंट डिसेंट क्या होता है, एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट डिसेंट क्या होता है, राइट। ये सारे प्रॉब्लम्स, ये सारे जो क्वेश्चंस मैंने बोला है ना, यही सब पूछते हैं इंटरव्यू में। डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑप्टिमाइजर के बारे में बताइए, एक ऑप्टिमाइजर दूसरे ऑप्टिमाइजर से क्यों डिफरेंट है, इसको क्यों यूज करना चाहिए, उसको क्यों नहीं यूज करना चाहिए, ये सारा चीज आप बोल पाना चाहिए। और उस टाइप का, इसके लिए भी आप कहां से पढ़ेंगे, ये भी मैं वीडियो बना दिया हूं, यहां पर है यूट्यूब का link, day one to day five, बस पढ़ते जाइए, स्टोरी सुनते जाइए। आप बस वीडियो भी देखेंगे ना, आपको ऐसा मूवी टाइप लगेगा, क्योंकि वहां पे मैंने एक स्टोरी बिल्ड करके पढ़ाया है, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो basic deep learning concept day one to day five आपको पढ़ना है, जहां पे आप ANN, forward propagation, backward propagation, activation function, loss function और ऑप्टिमाइजर्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अब ये आपका हो गया ना, आपका बेस का बिल्डिंग बन गया। अब इसके ऊपर कुछ भी डालो, आप पढ़ते जाओगे, समझते जाओगे बहुत ही आसानी से, ठीक है। क्योंकि हम लोग एनएलपी पर फोकस कर रहे हैं। आप, आप सोच रहे होंगे सर क्रिश ये एनएलपी का, बट ये इसमें आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क हम लोग एनएलपी के कहाँ यूज करते हैं? गाइस ये बेसिक है, ये ऑप्टिमाइजर्स कहीं ना कहीं हम यूज कर रहे होंगे, एक्टिवेशन फंक्शन कहीं ना कहीं यूज कर रहे होंगे, लॉस फंक्शन कहीं ना कहीं यूज कर रहे होंगे, राइट। अब आते हैं फोर्थ वाले टॉपिक में। फोर्थ वाले में क्या है, अब हम लोग एडवांस एनएलपी में घुस रहे हैं।
और अगेन यहां पे यूट्यूब लिंक मैंने डाल दिया है, डे 6 टू लास्ट वीडियो। अब यहां पे क्या-क्या पढ़ेंगे आप, NLP का जैसे हम लोगों को समझना है तो यहां हम लोग स्टार्ट करते हैं आरएनएन। ये आरएनएन क्या है? Recurrent neural network, LSTM RNN, GRUNNN, RNN, bidirectional LSTM RNN, ये सब बेसिक्स बनता है किसका? ट्रांसफॉर्मर्स का, राइट। यहां पे देख रहे हैं आप encoder decoder, attention is all you need. ये attention is all you need से आपका जो भी LLM मॉडल्स है ना उसका बेस, बहुत सारे LLM मॉडल्स का बेस कहां पे यूज होता है? ये ट्रांसफॉर्मर से ही यूज होता है, राइट। आप बहुत सारे LLM मॉडल के बारे में सुने होंगे, क्या चीज चेंज होता है वहां पे? ट्रेनिंग पैरामीटर्स, बट उसका बेस जो मॉडल आर्किटेक्चर है, जो पूरा का पूरा मॉडल यूज हो रहा है, वो ट्रांसफॉर्मर ही है। एक और मॉडल होता है जिसको हम लोग बर्ट बोलते हैं, और वही सारे यूज हो रहा है। और ये सारे चीजों के बारे में मैंने लाइव यही पर्टिकुलर Playlist में पढ़ा दिया है, आपको बस क्लिक करना है, पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, रुकावट के खेद नहीं है। देखिए यहाँ पे ऐड खुल रहा है, मैं इसको स्किप कर देता हूँ, ठीक है। अब आप बोलेंगे ऐड भी बंद कर दो, नहीं होगा भाई ऐड बंद, राइट। ऐड, ऐड से थोड़ा यूट्यूब से रेवेन्यू आता है, वो सपोर्ट करता है ये सारे यूट्यूब वीडियोस को अपलोड करने के लिए, राइट। इसमें भी खर्चा होता है, कैमरा चाहिए, माइक चाहिए, ये सारा चीज़ चाहिए, राइट। सब्सक्रिप्शन चाहिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स का, वीडियो एडिटिंग टूल्स का चाहिए, राइट। तो प्लीज़ <laughs> ऐसा मत बोलिए क्रिश ऐड भी बंद कर दो, नहीं तो मेरे को एनजीओ चलाना पड़ेगा। एनजीओ के लिए कहाँ से आएगा? फंडिंग लेना पड़ेगा, ठीक है, डोनेशंस लेना पड़ेंगे, ठीक है। तो ये रहा देखिए रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क से पूरा का पूरा सारा वीडियोस मैंने यहाँ पे बना दिए हैं, आपको बस पढ़ते जाना है, बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ सब कुछ डायग्राम वायग्राम सब कुछ बता दिया मैंने यहाँ पे, राइट। सिर्फ पढ़ना है भाई, आपको पढ़ना है। अगर आप पढ़ लेते हैं that is more than sufficient. और यहां पे जब आप कंप्लीट करते हैं encoder decoder, attention is all you need, sequence to sequence, transformers, right, ये जब आप कंप्लीट करते हैं तब आधा बिल्डिंग बन गया आपका, ठीक है। And now you are ready to go to generative AI. अगर आप एक फुल स्टैक वेब डेवलपर है, क्या ये पढ़ना जरूरी है? नहीं, आप डायरेक्टली यहां से डायरेक्टली यहां ही चले जाइए, ठीक है। ये सब मत पढ़िए, क्यों? क्योंकि आप एक डेवलपर है, वहां पे आप डेवलपमेंट कर रहे हैं। हाँ, मॉडल्स के बारे में पूछ सकते हैं, क्या क्या फंक्शनैलिटीज के बारे में पूछ सकते हैं, वो से क्वेश्चंस आ सकते हैं। मगर अगर आप as a machine learning engineer, data scientist ऐसा टारगेट कर रहे हैं तो आपको ये सारा चीज पढ़ना होगा, राइट। क्योंकि कहीं से भी इंटरव्यू आ सकता है, कहीं से। जो मेरे स्टूडेंट्स हैं यही सब क्लियर किए हुए हैं, और ये सारे टॉपिक्स कहां से क्लियर किए हैं वो लोग? यही सब Playlist देख देख के, देख देख के, देख देख के they were able to clear it, ठीक है। यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। अब आते हैं starting the journey toward generative AI. यहां पे बहुत सारे मॉडल्स देखेंगे आप, GPT four, Mistral seven B, Llama, Hugging Face, open source models, Google PaLM model, अब तो जेमिनी भी आ गया, google gemini pro, और उसके रिलेटेड मैंने इंग्लिश चैनल में वीडियो भी डाल दिया है, अब यहां भी आएगा उसके बाद पूरा का पूरा आपको डेमो और एंड टू एंड प्रोजेक्ट करके दिखाऊंगा मैं, है ना। तो यहां पे हम लोग कौन कौन से एपीआई यूज कर सकते हैं, ओपन एआई, अगेन यहाँ पे मैंने Playlist भी बना दिया, डॉक्यूमेंटेशन लिंक भी बना दिया, आप डॉक्यूमेंटेशन लिंक पे क्लिक करिए, Playlist देखना है तो Playlist में जाइए, पूरा ट्यूटोरियल्स है। उसके बाद लैंगचेन, लैंगचेन क्यों? क्योंकि लैंगचेन एक अमेजिंग फ्रेमवर्क है, एक अमेजिंग अमेजिंग फ्रेमवर्क है, ठीक है। लैंगचेन एक अमेजिंग फ्रेमवर्क है जो आप ओपन एआई का पेड मॉडल्स को भी कॉल कर सकते हैं और हगिंग फेस से भी मॉडल्स आपको कॉल कर सकते हैं, ओपन सोर्स मॉडल के साथ भी आप खेल सकते हैं। Everything is possible using this LangChain framework. ऐसे एक और फ्रेमवर्क है जिसको हम लोग बोलते हैं लामा इंडेक्स, उसके बारे में मैं सून ट्यूटोरियल स्टार्ट करने वाला हूं, रेडी रहिएगा। 2024 में मेरा टारगेट है generative AI, सारा कंटेंट आपके सामने होना चाहिए, एमएल ऑप्स सारा कंटेंट आपके सामने होना चाहिए। ये साल भी मैंने बहुत सारे end to end projects develop किए हैं, आपके लिए वीडियो बनाया है और उसके अलावा बहुत सारे प्रोजेक्ट्स भी इंप्लीमेंट किए हैं, राइट। तो यहाँ पे आ रहा है लैंगचेन ट्यूटोरियल्स विथ प्रोजेक्ट्स, यहाँ भी यूट्यूब वीडियो है, चेनलेट, google जेमिनाई, google जेमिनाई भी एक डॉक्यूमेंटेशन ला चुका है और इसके रिलेटेड में भी मैंने इंग्लिश वीडियोस बना दिया है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही ईजी एपीआई दे दिया है, फ्री एपीआई दे दिया है आप लोगों के लिए जो आप लोग यूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ जाके देख लीजिए, गूगल कोलैब में सब इंफॉर्मेशन रहेगा, अगर यहाँ नहीं देखे तो मेरे इंग्लिश चैनल में वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये सारे हो गया। अब इससे क्या आपका फ्रेमवर्क वेरी गुड हुआ। एक और फ्रेमवर्क का बात किया था मैंने, लामा इंडेक्स, वो भी आप ट्राई करिएगा। और उसके बारे में अगर आप इधर से ही स्टार्ट कर रहे हैं ना, आप टेंशन मत लीजिए क्योंकि यही Playlist में मैं अपने वीडियोस भी डाल दूंगा, ठीक है, और खुद रिकॉर्ड करके मैं बोल रहा हूं ना, my main aim is to democratise AI education, तो सपोर्ट करिए आप ज़्यादा से ज़्यादा। अब ये सारे चीज़ तो हो गए, ठीक है, ये फ्रेमवर्क्स के बारे में ये सारा चीज़। अब यहाँ पे मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, लैंगचेन के केस में बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाए हैं, राइट, और ओपन एआई के केस में बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाए, वहाँ पे मैंने हगिंग फेस भी यूज़ किया है, ओपन एआई के पेड मॉडल्स भी यूज़ किया है, open source Hugging, Hugging Face open source models भी यूज़ किया है, मेटा का लामा टू, राइट, जेमिनी के google gemini pro का एक मॉडल आया हुआ है अभी रिसेंटली, उसको भी मैंने यूज़ किया है। अब नेक्स्ट चीज़ जो आपको समझना है, vector stores and vector database. अब ये vector stores and vector database क्या है? देखिए गाइस, कोई भी आपका text data होता है ना, कोई भी text data होता है, उस text data को हम लोगों को वेक्टर्स में कन्वर्ट करना पड़ता है, क्योंकि लामा मॉडल्स जो, जो भी LLM मॉडल्स है ना, ये लोग वेक्टर को समझ सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये मॉडल्स उनके ऊपर अलग-अलग एल्गोरिथम अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कोसाइन सिमिलैरिटी हो गया, सिमिलैरिटी इंडेक्स हो गया, राइट, अलग-अलग मॉडल्स अप्लाई, अलग-अलग एल्गोरिथम स्पेसिफिकली अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो उसको अगर हम डेटा को कन्वर्ट कर रहे हैं वेक्टर्स में, तो वेक्टर्स बहुत बड़ा हो गया, तो हम लोग अपने लोकल मशीन में तो सेव नहीं कर सकेंगे, तो उसको हम लोग सेव करेंगे वेक्टर डेटाबेस में। तो कैसा कैसा वेक्टर डेटाबेस हम लोग यूज कर सकते हैं? क्रोमा डीबी है, फायस वेक्टर डेटाबेस है, ये खुद फेसबुक ने बनाया। क्यों? सिमिलैरिटी सर्च अप्लाई करने के लिए। इसका फुल फॉर्म ही है FAISS, Facebook AI similarity search library.
एक और वेक्टर है LanceDB vector database based on Lance data format, Cassandra DB है फॉर स्टोरिंग वेक्टर्स। ये सारे वीडियोस मतलब अलग-अलग वेक्टर्स को, अलग-अलग डेटाबेसेस को यूज करके भी मैंने ये Playlist में डाल चुका हूं। आपको बस जाके पढ़ना है भाई और कुछ नहीं करना है, राइट। तो ये सारे वेक्टर डेटाबेसेस को आप यूज कर सकते हैं, वेक्टर एम्बेडिंग्स को यूज कर सकते हैं, वेक्टर स्टोर्स को यूज कर सकते हैं और देख सकते हैं कि इनका परफॉर्मेंस कैसा है, राइट। इनका नॉलेज होना चाहिए, इनका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन नॉलेज होना चाहिए। और फाइनली आता है डिप्लॉयमेंट ऑफ एलएलएम प्रोजेक्ट्स। अलग-अलग चीज यूज कर सकते हैं, AWS, Azure, LangSmith, LangServe, Hugging, Hugging Face Spaces, Spaces भी है जहां पे आप डिप्लॉय कर सकते हैं। और इसके रिलेटेड भी मैंने यहाँ पे वीडियो बना दिया अपने Playlist में, आपको बस जाके देखना है, ठीक है। अगर आपको एक आइडिया लेना है, ठीक है, आप ये फ्री कम्युनिटी सेशन भी ज्वाइन कर सकते हैं आई न्यूरॉन का, कंप्लीटली फ्री है। आप बस जाके ये फ्री कोर्स लिंक पे क्लिक करिए, पूरा generative AI का आपको पूरा का पूरा करिकुलम वहां पे मिल जाएगा और वहां पे वीडियोस भी आपको मिल जाएंगे विद डिप्लॉयमेंट, सब कुछ मैंने वहां पे पढ़ा दिया है, राइट। हम अपनी टीम ने पढ़ा दिया है वहां पे। तो ये था पूरा का पूरा Roadmap. अब फिर से क्वेश्चन आता है, क्रिश अगर मैं बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूं, मुझे कुछ नहीं आता एआई के बारे में, मैं बोलूंगा भाई पाइथन से स्टार्ट कर, स्टैटिस्टिक्स से स्टार्ट करो, feature engineering, machine learning, deep learning, NLP and then go to generative AI. अगर आपको मशीन लर्निंग का ऑलरेडी नॉलेज है, राइट, थोड़े तो एल्गोरिथम्स का नॉलेज है, तो ये प्री रिक्विजिट फॉलो करिए। अगर आप एक डेवलपर हैं और सिर्फ एप्लीकेशन बनाने के लिए बना रहे हैं तो डायरेक्टली generative AI में कूद जाइए, क्योंकि अच्छा अच्छा डॉक्यूमेंटेशन दिया है open ai, LangChain, ये सब, राइट। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, राइट। अगर अच्छा लगा हो प्लीज मेक श्योर दैट आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में। Thank you, have a great day ahead, bye bye, take care.